दाद खाज खुजली दिना से अगर आप परेशान हो दबाई खाखा के परेशान हो चुके हो बहुत डाक्टर देखा चुके हो जब तक दबाई खाते हो तब तकी ठीक रहता है फिर दिना शुरू हो जाता है खुजली शुरू हो जाती है तो आपके लिए एक रामबा निला पूर जिन्देगी के लिए दाद खाच आपके पास नहीं आएगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो आपको एक ऐसे कटोरी लेना है कोई साभी कटोरी लेना है उसमें आपको चाहिए नारियल का तेल देखिए गोले का तेले किसी भी कंपान निका हो आपकी घर से आपको नारियल का तेल चाहिए दुकान पर आपको मिल जाएगा कि आपको ख्रूमी के नारियल का तेल और को को लेना आए उसकी बात दोस्टेत चाहिए हमें तो कहां मिलेगा तो मैं आपको बता ढदेता हूं ये जूझाली कि सिद्ट आपको कियुंत बो तो पर आप को आपको होमियोपातिक मेडिकल बीचौ सबूर अका रूचर से अ होग गया और को खूल किया थे इस तरह कि पैकेट में आता है इसने 20 गिराम है आप अपने अनुशार मिला लेना और यह है नारियल का तेल यह दोनों चीज़े चाहिए आमें अब हमें क्या करना है यह सेली सालिक एसीड जो है इसको नारियल के तेल के साथ मीक्स करना है कि देखो हम कुछ मीक्स करके दिखाते हैं यह घृट की तरह है कि यह हमने थोड़ा सा ले लिया है एक चान ख़आ है कि आप कि सीबी humanry का ले सकतो है यह अगरो बाल की है आपको जो मौरीजी बोही ले लेना जहांप तो मिल जाए किसी भी पानी का मिल जाए तो आप ले लेना इसका नाम में इसको थोड़ा सा ऐसे करके हम तोड़ देते इसको दाना माइम कर लेते हैं पूरी तरह से देखे दोस्तों पाउडर बन चुका है देखे देखे विवाय जाना माशा कराइखे बला प्रूमचा आपको लेना है वह इससाथ उपने लिएका अपने उनुशार मिला ले लेना और इसको कि fi से मिलाना है गोले का तेल में सेली सली कैसिल को कुछ इस तरह से मिलाना है मैं यहाँ पर आपको मिला के देखाता हूं बहुत यह अच्छी तरह से मिला लेना है यह दाना-दाना सा रहता इसके अंदर एक दोंबारी की से मिला लेना है बहुत देर तक मिलाएंगे तो बहुत यह अच्छा ना ने लाना है किस तरह से लगाना है और किस तरह से लगाने से जिन्देगी भार के लिए दातकाश कुल की आपकी सरी से गायब हो जाएगा वो भी बता कि सब्लाने के खाल है रात को सहने से पहले लगाना है वह रतिता है आपके कहीं कट चुका है और स्पार नहीं नहीं हो तो अगर आप शरीर में दानाओं के उपर लगाएंगे तो नहीं लगेगा अगर काट गया कही बार छील गया एक्सिडेंट हो गया तो आपकी सरीर से चमड़ा से चुका है अगर उहां पर लगाएं तो बहुत ज्यादा लगेगा तो यह चीज़ें में रखना है और दूसरी ची कोने से पहले यह दो टाइम आप लगा लेना बहुती अच्छा परीनाव आपको देखने को मिलेंगे सिर्फ दो ही दिन में आपकी सरीर से दाज घाज फुजली पूरी तरह से हमेशा के लिए जड़ से खतम हो जाएगा दो बारा कभी नहीं होगा यह चीज आपको जैन में कि अच्छक चीज देखना है यह घार्ण्टी से बोड़ा हूं दोस्तों के परहूं को बनाना है सेली सालिक एसीड और गोले का टेल से विला यह पेस्ट आपको बनाना है और आपकी सरीर में दीन में दो बार एपलाई करना है तो यह जानकारी जो है आप अपने दोस्तों क को श्यार कर देना सब को श्यार करके बता देना कि फिरी में या तो फिर दो त्यार पास दास रुपे खर्चा करके आप किस तरह से दाज खाज खुद लिजे मुक्ति पा सकते हो कि थैंक्यू